News18 India.
जब साल भर तक का आंदोलन चला था, राकेश टिकैत सबसे बड़ा चेहरा हुआ करते थे, है ना?
13 महीने, 13 महीने हम 13 महीने सब लोग साथ थे।
हाँ, फिर क्यों अलग हो गए?
अब वहां पे अब 2-3 ग्रुप किसान मोर्चे में बने हुए हैं, खास करके पंजाब की जो जत्थेबंदी है उसमें 2-3 ग्रुप हैं।
हाँ,
उसमें से एक ग्रुप ये भी है जिन्होंने दिल्ली की कॉल दी, आपसी सहमति नहीं बनी, लेकिन जो किसानों के साथ अत्याचार हुआ है हम सब उसके साथ में हैं।
नहीं तो सब आप साथ में, मेरे समझ में आ रहा है, लेकिन आप बंद अलग बुला रहे हैं, वो दिल्ली चलो अभियान अलग चला रहे हैं, ये आप लोगों ने मिलजुल
हाँ, और कैसे बुला नहीं? हाँ, सब चले हैं चारों तरफ से
कर स्ट्रैटेजी है या फिर ये क्रेडिट का वॉर है कि नहीं राकेश टिकैत का नाम खो जाएगा, पंधेर साहब को कोई पूछेगा नहीं, इसीलिए अब अलग अलग अपने मोर्चे खड़े कर दो।
मिलजुल गई। नहीं नहीं, कोई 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 क्रेडिट नहीं, नहीं, अलग अलग पहले से ही अलग अलग है, सब एक जगह नहीं बैठे, कई बार बातचीत हुई भी है और सबने अब अपनी कॉल दी है।
हाँ,
उन्होंने दिल्ली की दी, लेकिन उनके साथ में जो अत्याचार हुआ है वो गलत है, उसके साथ में हम उस मूवमेंट के साथ में हैं, ये नहीं होना चाहिए।
नहीं, ये बात राकेश जी, ये बात तो हर कोई मानेगा।
बिल्कुल।
मैं अदब से इस बात को मानने के लिए तैयार हूं कि अगर किसी तरह का कोई अन्याय किसानों के साथ हुआ है तो फिर उस शख्स को सजा मिलनी चाहिए और उस अन्याय को दूर किया जाना चाहिए, इसमें कोई दो राय नहीं है, नहीं।
हाँ हाँ, बिल्कुल बिल्कुल। हाँ, दूर करा जाए। हाँ
लेकिन अब सवाल ये है कि जो आपकी मांगे हैं, क्या वो जायज मांगे हैं?
हाँ,
मतलब जिस देश का बजट ही 45 लाख करोड़ के आसपास हो, आपकी मांगे पूरी करने करने में दम नहीं फूल जाएगा?
क्यों उसमें गलत एक आध? हाँ हाँ, बीमारी तो यही, ये बीमारी तो यही है। अगर ये, अरे रुक जाओ, अगर ये सवाल आपके होते, ये सवाल अगर चैनल वालों के होते तो हमें कोई दिक्कत नहीं थी। चलो सवाल में एक आध शब्दों का हेर फेर हो सकता है, लेकिन सारे चैनल वाले पढ़ाई कहाँ से पढ़ के आए, उस यूनिवर्सिटी का नाम बताओ।
हाँ, मैं बता देती हूँ उस यूनिवर्सिटी का नाम जो है वो यूनिवर्सिटी मैं बता देती हूँ, वो है भारत की यूनिवर्सिटी।
सबके पास में एक ही सवाल। हाँ, यूनिवर्सिटी है वो, बताओ कहाँ है, बताओ है कहाँ की है?
आप सुनिए ना, जैसे जय जवान जय किसान आपको हर एंकर के मुंह पे नजर आएगा राकेश जी, वैसे ही वैसे जय हिंद जो है वो भी सबके चेहरे पर और सबके मुख पर नजर आएगा।
मैं पहले ये बताओ वहाँ यूनिवर्सिटी कहाँ से है जहाँ से सवाल आ रहे हैं।
अब भाई आपका मेरा घर है ना ये, राकेश जी सुनिए ना, हिंदुस्तान आपका भी घर है, मेरा भी घर है राकेश जी, है कि नहीं?
आप पुलिस पर मत लेकर जाओ, आप पहले यूनिवर्सिटी में बताओ। आपके जब एंकर की ट्रेनिंग कहाँ होगी आजकल?
आप पहले बताइए, पहले ये बताइए ना, अब घर में अगर एक शख्स कह रहा है मैं आंदोलन कर रहा हूं क्योंकि मेरे साथ अन्याय हो रहा है, घर की कमाई है, घर की जो कमाई है उसका खर्चा है 100 रुपया, सुनिए ना, अब उस 100 रुपए में आप कह रहे हैं मेरी मांगे पूरी करो और वो 100 रुपए पूरे नहीं पड़ रहे हैं, तो बाकी लोग भी तो पूछेंगे ना आपसे कि आपकी ये मांगे जायज है कि नहीं है।
आप सब पढ़े पढ़ाए आओ कहीं से, और एक ही सवाल है। आप पुलिस पर ना जाओ अभी, अभी पहले हमारा जवाब दो, ऐसा नहीं। हाँ हाँ, बताओ। हाँ ये, हाँ, हम बता तो रहे, आप सुन तो लो।
हाँ,
गणित आपको आता नहीं, नकल करके पास हो सारे के सारे चैनल वाले। अब सुनो, जो आप ना ना अरे आप पे नहीं आता, झूठ बोलो।
गणित कैसे नहीं आता? 18 लाख करोड़। राकेश जी ऐसे मत कीजिए ना आप, मैं आपसे बहुत मोहब्बत से बात कर रही हूँ, आप मुझे 1 + 1 2 समझा दीजिए।
अरे सुन तो लो, अच्छा सुन तो लो, पहले सुन रही नहीं अपनी बात। मैं आज समझा तो रहा, जब सुनोगे जब तो समझाऊंगा।
हाँ
मैं सारों को सुबह से यही तो समझा रहा, आप पढ़े पढ़ाए हो और वही बात बोल लो सारे। अब सुनो बात, हमने कहा है एमएसपी गारंटी कानून चाहिए, ठीक।
हाँ, हम्म
उसमें सरकार को जो खरीद करनी है जितनी, वो सरकार खरीद कर ले।
हम्म,
उसमें हमने ये नहीं कहा कि सरकार पूरे उसकी खरीद करे। जो व्यापारी खरीद करेगा, व्यापारी उसके कम पे खरीद नहीं करेगा।
हाँ
ये देश में एमएसपी गारंटी कानून आप बना दो। यही जब एसकेएम की मीटिंग होती थी, जब भारत सरकार से 3 साल पहले बातचीत होती थी, यही सवाल उस टाइम पे भी कहा था।
हाँ,
कानून जब बन जाएगा, जिस व्यापारी को अनाज खरीदना वो खरीद ले, उसको अगर नुकसान है उसका व्यापार मत कर।
हम्म। सर सुनिए ना, ऐसा बोलते हैं कि ये जो किसानी और ये जो अलग अलग अनाज, देखिए मैं तो किसान हूँ नहीं राकेश जी, आप अच्छे से जानते हैं, मैं तो एंकर हूँ, लेकिन जितना वो जिस यूनिवर्सिटी की आप बात कर रहे हैं ना, उस यूनिवर्सिटी में एक और चीज़ जो आम जनता आपसे पूछना चाहती है और उसकी पढ़ाई हम करके आए, वो ये है कि आप बात कर रहे हैं धान की, आप बात कर रहे हैं गेहूं की, आप बात कर रहे हैं तिलहन की, दलहन की, बाकी दूसरी चीज़ों का क्या?
हाँ बताओ। हाँ ना, हम बताएंगे ना, आप बताओ। हाँ बताओ, बताओ क्या है।
दूध उत्पादन नहीं होता है क्या? वो किसानी नहीं है? अंडा जो मछली जो बेची जाती है वो किसानी में नहीं आता है क्या?
सब है, सब है।
तो और आप ये 22 और 23 जो क्रॉप्स के एमएसपी को मांग रहे हैं वो कितना प्रतिशत है? बमुश्किल 23% है। तो बाकी बचा कहाँ गया? बाकी किसान क्या करेंगे?
हमने ये कहा है कि पहले जितना है उस पर कर दो, जिसपे एमएसपी है, जितने भारत सरकार पे एमएसपी तय किया है पहले उस पर कर दो, दूसरी चीजों पे भी होनी चाहिए और भी एमएसपी पे जोड़ी जानी चाहिए। लेकिन सरकार बैठकर बातचीत तो करे।
नहीं पर
ये सरकार क्या है, अगर ये सरकार
ये तो वो वाली बात हो। हाँ पहले आप बोल दीजिए। हाँ
बीजेपी की होती, ये सरकार किसी पॉलिटिकल पार्टी की होती तो ये जरूर बातचीत करती हमसे।
हाँ हाँ हाँ,
ये सरकार किसी पॉलिटिकल पार्टी की है ही नहीं।
अच्छा,
ये सरकार देश में पूंजीपतियों की एक सरकार है, उनका एक गिरोह है, गैंग है पूंजीपतियों का।
हाँ
जो पूंजीवाद है उसने एक कब्जा कर लिया देश पे, उसने एक पॉलिटिकल पार्टी बना ली।
ठीक है, हाँ
ये तो पूंजीपतियों की पॉलिटिकल पार्टी है। अगर ये सरकार बीजेपी की होती, उस विचारधारा के लोग इसमें रहते, तो बिल्कुल समझौता हो जाता।
नहीं तो राकेश जी फिर ऐसा है, एमएसपी की डिमांड तो आप पिछली सरकारों से भी मांगते रहे हैं, उन्होंने कभी वो आपकी मांग पूरी नहीं की, तो वो भी क्या पूंजीपतियों की और ये उद्योगपतियों की सरकार हो गई?
अभी टाइम हाँ पिछले से जब हाँ सुनो तो, अरे जब तक ये सरकार बीजेपी की रही इसने तो हमारा समर्थन करा।
हाँ
पिछली बार जब
राकेश जी, एक सवाल मेरा है।
अच्छा, दिलीप मंडल जी एक सवाल पूछना चाह रहे हैं राकेश जी आपकी इजाजत से।
नरेंद्र कौन मुद्दा
राकेश जी
हाँ
बुझो सवाल जरूर।
नमस्ते।
पहले, हाँ हाँ हाँ
राकेश जी, मैं ये जानना चाहता हूँ कि आप जो कह रहे हैं कि एमएसपी पे सरकार खरीदे, भारत के हर राज्य इस समय अनाज के उत्पादन के मामले में आत्मनिर्भर है।
हाँ नमस्ते। हाँ जानो। हाँ नहीं नहीं कहा, गलत गलत सुन लो पहले, इसे सुनो, रुको, अरे अरे रुक तो जा, रुक जा, अरे रुक जा, बीच में रुक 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 रुक, अरे अच्छा मानेगा नहीं,
छत्तीसगढ़ को चाहिए नहीं, तेलंगाना को चाहिए नहीं, बंगाल को चाहिए नहीं, इवन असम को भी नहीं चाहिए। तो सरकार यहाँ से खरीद कर उसका करेगी क्या? आप जानते हैं एफसीआई के गोदाम आप जाके देखिए, अनाज सड़ रहा है, 400 लाख टन का इसमें बफर है धान का।
अरे रुक तो जा महाराज, हम
हाँ हाँ
उसके बाद हरियाणा वाले कह रहे हैं हम धान
तो जा, हमारी
नहीं नहीं, ओके ओके
बेचेंगे।
आवाजाही नहीं होगी, क्या तुझे बताओ।
दिलीप जी, अरे राकेश जी रुकिए ना, राकेश जी रुकिए ना, अब सवालों, अरे नहीं नहीं
रुको कैसे, जब झूठ बोल रहा कैसे रुको, जब ये गलत क्वेश्चन कर रहा है तो कैसे रुको? अब समझ में नहीं आ रहा, अब सुन लो ना बात, और रुको।
नहीं नहीं, क्या गलत उन्होंने ये कहा?
ये जो कह रहे हैं, इनने कहा कि अरे रुक तो जा
भुखमरी के समय की पॉलिसी जब अतिरिक्त उत्पादन हो तब नहीं चल सकती ना राकेश जी।
अच्छा ए हाँ बस एक सेकंड, दिलीप जी सुन लीजिए।
भाई, रुक तो जा भाई, समझा, रुक जा।
हाँ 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 बोलिए बोलिए।
हमने ये कहा कि सारे जगह से, अरे मैं कह रहा कि झूठ बोल रहा, ये कहीं से पढ़े पढ़ाए हमें आन के चैनल में बैठे हैं।
राकेश जी थमने का नाम आप नहीं ले रहे, इसीलिए देश वाले परेशान हो रहे हैं। हाँ राकेश जी बोलिए,
हमने ये कहा कि सरकार को पूरी खरीद नहीं करनी, सरकार को जितनी खरीद करनी उतनी खरीद करे।
आपको सुनाई दे रहा है ना दिलीप जी? आवाज थोड़ी सी तेज। हाँ
जो व्यापारी सस्ते में खरीद करता है उस पर कानून बन जाए, वो उससे सस्ते में खरीद नहीं करेगा। जो एमएसपी गारंटी कानून है, यही तो हमने कहा। एक माहौल बना जा रहा देश में कि सरकार सबकी खरीद करेगी। हमने कहा कि सरकार को नहीं खरीद करनी, वो तो कानून बनाए उसमें। अब हमारी बात भाई समझ में आ रही है आपकी या नहीं आ रही है तो पता नहीं।
राकेश जी, दिलीप जी बस एक सेकेंड, कृष्णवीर चौधरी साहब भी हमारे साथ जुड़े हैं राकेश जी, और मैंने बहुत सारे लोगों को नहीं बुलाया है राकेश जी।
हाँ तो आप सब आप सुनो, आप जो कुछ क्वेश्चन कर रहा मैं आपसे करूंगा, मैं और तो किसी से नहीं करता।
हाँ अच्छा <laughs> नहीं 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 नहीं, ये पढ़े पढ़ाए नहीं है ना राकेश जी, आप बात समझिए ना।
इनके पढ़े पढ़ाओ के जवाब नहीं दिए जाते हैं, ये तो ज्यादा अरे तो जाने वाले मामले। पहले हम डिबेट में जाते नहीं, मैं बात सुनता, मैं बात सुनता ही नहीं।
देखिए आप राकेश जी, देखिए आप राकेश जी मेरी बात तो सुनिए आप। नहीं नहीं कैसे नहीं सुनेंगे, आप आएंगे।
आप खुद मेरे से बात आप ना हम सुनते, मैं डिबेट में जाता ही नहीं, संयुक्त मोर्चा ना आपकी बात सुनिए।
नहीं नहीं मैं, आप मेरी बात सुनिए ना। हाँ हाँ आप मेरी बात सुनिए, आप मेरी बात सुनिए ना। हाँ हाँ मेरी बात सुनिए ना राकेश जी, मेरी बात सुनिए।
आप बताओ, आप बताओ, आप बताओ,
अब मैं आपसे बार बार एक बात पूछ रही हूँ कि क्या ऐसा नहीं है कि आप कुछ मुट्ठी भर किसानों की वजह से जो बहुत मेजॉरिटी किसान परेशान हो रहा है वो सिर्फ आंदोलन के लिए आता है, खेल जो है वो ऊपर लेवल पर हो जाता है।
आप बताओ।
और आप पर तो ये आरोप लगते रहे हैं कि आपकी जब इच्छा होती है तब सरकार से आप मिलीभगत करते हैं और प्रदर्शन खत्म, और फिर जब आपकी इच्छा होती है आप डंडा घुमाते हैं और बाकी सारे वो गरीब किसान आपके पीछे पीछे आ जाते हैं। बहुत बड़ा आरोप है ये राकेश जी।
और हम तो उन्हीं की लड़ाई तो लड़ते हैं गरीब किसान की। अमीर किसान तो हमारे साथ आता ही नहीं, और देश में अमीर किसान है कहाँ? हम तो गरीब किसान की लड़ाई लड़ते हैं।
मेरे सामने अभी मेरे सामने एक किसान बैठे हुए हैं
आप बैठे हो तो
राकेश जी, अपने पीछे आपने बाबा साहब अंबेडकर की फोटो लगा रखी है। ये बताइए कि आपके आंदोलन से जो भूमिहीन मजदूर हैं उनको क्या लेना देना, उनको क्या मिलेगा इस आंदोलन से, और क्यों वो 40-50% आबादी आपके आंदोलन से जुड़े, इसकी मुझे एक वजह बताइए जिसके पास जमीन है ही नहीं।
हाँ
तो बाबा साहब की फोटो लगा लेना तो एक बहुत आसान काम है।
हाँ
ये बताइए गांव में उसका शोषण करता कौन है, गांव में उसके साथ अत्याचार करता कौन है?
हाँ।
बाबा साहब ने कहा है कि गांव जो है वो दलितों के लिए नरक कुंड है, वो नरक कुंड बनाता कौन है? भगवान तो आता नहीं है। तो अल्टीमेटली भारत की बड़ी आबादी के लिए इसका मतलब क्या है? नंबर 2, आप ये बताइए कि एमएसपी इस समय भारत आप जो अनाज खरीदेगी उस अनाज की जरूरत किस राज्य को है? कोई एक राज्य है जो कि अनाज मांग रहा है आपसे? तो ये जो पंजाब और हरियाणा के किसान,
और फिर मुझे डिबेट ओपन करना है। राकेश जी ने मुझे वादा किया था कि कुछ ही मिनट के लिए वो बैठेंगे, लेकिन राकेश जी ससम्मान इन सवालों के जवाब दे दीजिए।
मैं किसी का ऐसा है ना, मैं डिबेट सिर्फ चैनल पे एंकर से करता हूँ, मैं बहसबाजी पे जाता ही नहीं।
हाँ सही बात है, सही बात है।
ठीक है, संयुक्त मोर्चे ने आप किसी मंत्री को बैठाओ ना, उससे करूंगा बात।
हाँ ये अच्छा आइडिया है राकेश जी।
ये गलत चीज है आपकी कि आप किसी से बहसबाजी करवाते, मैं किसी से कोई बहसबाजी नहीं करता, क्योंकि जो आदमी बहस करने के लिए बैठा हुआ है, जो किसी आप नहीं, गलत चीज है आपकी, गलत चीज है आपको।
नहीं नहीं राकेश जी अच्छा आइडिया है। हाँ मत कीजिए, मैं आपका सम्मान करती हूँ। नहीं नहीं राकेश जी बात सही है, राकेश जी बात सही है। हाँ हाँ राकेश जी सुनिए ना, आप बात सही कह रहे हैं।
आप जितने चैनल के लोग हैं, आप 10 एंकर बैठो, उसका जवाब दूंगा मैं।
नहीं नहीं आप सही कह रहे हैं, आपको मुझसे ही बात करनी थी, पर चूंकि दिलीप, आप सुनिए ना राकेश जी, बस मैं समझा दूं, आप मेरे हाँ महा मत दीजिएगा, ये बात आपकी सही है।
आप गलत चीज है, आप अकेले जुड़ते हो, फिर आप डिबेट में बैठाते हो। मैंने डिबेट में किसी आदमी का कोई जवाब नहीं देना। तो ठीक है, मैं कोई जवाब नहीं देता, क्योंकि बहस में हम जाना ही नहीं चाहते।
आपने जो कहा था वो ये था कि आप सिर्फ मुझसे बात करेंगे।
हम आज मैं आपके चैनल पर बैठूंगा, सुना मेरी बात सुनो, हमारे सामने दिक्कत क्या है कि आज मैं आपके चैनल पर डिबेट बैठूंगा, कल दूसरा बैठाएगा।
सुनिए ना आप। हाँ हाँ सही है, हाँ सही है, सही है, मैं मान गई, मैं मान गई।
हमने पिछले 3 साल, आप 10 एंकर बैठो, आप 10 एंकर बैठो, मैं उसका जवाब दूंगा। बस, धन्यवाद आपका, बस बस ठीक है, धन्यवाद धन्यवाद।
अरे राकेश जी मैं तो आपकी बात मान गई, बहुत बहुत शुक्रिया। बस ये बता दीजिए, मैं बस मेरे सवाल का आखिरी जवाब दे दीजिए।
हाँ, इनका बीमारियों का इलाज हम फील्ड में करते हैं, वैसे नहीं करते।
हाँ अरे सुनिए ना, हाँ हाँ नहीं सुनिए ना, मेरी बात सुनिए, अब आखिरी सवाल का जवाब दीजिए।
हाँ ठीक,
क्या ये आंदोलन इसलिए है क्योंकि मोदी का ग्राफ राम मंदिर की वजह से बढ़ गया है और उसे नीचे लेकर आना है?
आप बताओ।
आखिरी सवाल का जवाब।
राम तो हमारे पूर्वज थे, हम रघुवंशी हैं, राम भी हमारे उसके थे। राम का कहाँ सवाल आ गया? ये राम को, ये आप बहस इस पर करो कि राम, ये राम को नहीं मानते, आप देख कुछ और किसी को नहीं मानते, हम इस सवाल पर जाते ही नहीं। हमारा इशू है गांव गरीब किसान आदिवासी, उनका इशू है, हमारा तो वो इशू है।
नहीं नहीं, डल्लेवाल साहब ने कल कहा था ना राकेश जी, इसीलिए मैं ये सवाल आपसे पूछ रही हूँ।
हमारे आंदोलन पॉलिटिकल ना हमारे
उन्होंने कहा था कि ग्राफ बढ़ गया है, उसे जल्दी नीचे लाना है, वक्त कम है।
कोई नहीं, और नहीं, हमारा किसका प्रधानमंत्री है, प्रधानमंत्री अपनी घोषणा कर रहे, प्रधानमंत्री अगर आप बढ़ाएगा
राकेश जी,
हमारा किसी के ग्राफ को बढ़ाने का घटाने का कोई सवाल नहीं, हमारे अपने इशू हैं और देश की सरकार इसको समाधान करेगी।
ठीक है, ओके। राकेश जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बातचीत कर।
धन्यवाद, धन्यवाद।